सो हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी मुझे जानते हैं, मैं हूं ऋषभ प्रसाद, aapki manzil के सफ़र में आप सबका स्वागत करता हूं। तो इससे पहले हमने इंडियन वाले बुक के ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन चैप्टर को अच्छे से देख लिया था, इसके जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे। आज हम फंडामेंटल वाले अपने बुक से ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन, यानी कि जो वर्ल्ड ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के बारे में है, उसके जितने इंपॉर्टेंट 5 मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में अच्छे से डिस्कशन करेंगे, क्योंकि इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। और बाकी सारे चीज़ जो इंपॉर्टेंट छोटे छोटे क्वेश्चन है वो मैं आपको लाइव सेशन में करवा दूंगा एग्जाम से पहले, इस चीज़ की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपने सेशन को। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन आता है, list out the advantage of pipeline transport. सबसे पहले इस टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि एडवांटेज ऑफ आपको पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट, एडवांटेज आपको रेलवे, एडवांटेज ऑफ रोडवे, इस तरीके के आ सकते हैं। तो मैं सब नहीं कराया, पाइपलाइन को कराया हूँ, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा अलग है इसलिए कराया, ठीक है। Pipeline can be laid through difficult terrain as well as under water. Pipeline का ये है कि इसको आप अलग अलग टेरेन में, यानी कि ऊबर खाबड़ वाले टेरेन में भी डाल सकते हैं और साथ ही साथ इसको अंडर वाटर भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। एक बार इसको नीचे से पानी के अंदर से कर दिए, उसके बाद कोई झमेला नहीं होता है। दूसरा बात इसमें यह कहा गया है इनिशियल कॉस्ट। देखिए, आपको एक चीज़ मैं हमेशा बता रहा हूं कि जितने भी आपके आंसर होंगे बोर्ड में उनको पॉइंट वाइज लिखने का कोशिश करिएगा, क्योंकि आप अगर पॉइंट वाइज लिखते हैं तो आपको मार्क्स ज़्यादा मिलने के चांसेस होते हैं। ये जितने भी टॉपर्स के पेपर अपलोड होते हैं सीबीएसई की वेबसाइट में, उन सारी चीज़ों को सर्च करके, और मैंने खुद भी अपने एग्जाम में ये लिखा था और मुझे अच्छे मार्क्स मिले थे, ठीक है। Initial cost of the laying pipelines is high. एक बार इसको जो बैठाने का खर्च जो होता है वो ज़्यादा होता है, but subsequently cost of the maintenance and operation is low. यानी कि इसको एक बार बैठाने का, यानी कि लगाने के लिए जो खर्च होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, बट उसके बाद उसको मेंटेनेंस और भेजने के लिए उतना ज़्यादा खर्चा करने की इसमें जरूरत नहीं पड़ती है। सिंपल आप एक पाइप को बिछा दीजिए, उसमें एक बार में खर्च होगा, उसके बाद से उसके अंदर से माल जाते रहेगा। जो भी चीज़ पेट्रोलियम भेजना चाहिए या कोई भी लिक्विड का कोई भी पदार्थ आप भेजना चाहते हैं तो वो चला जाएगा। Pipelines ensure steady supply. Pipeline का ये फायदा है कि इसमें स्टडी मतलब कंटिन्यू सप्लाई हो से होता रहेगा। ऐसा नहीं कि अगर आज बारिश हो रहा तो नहीं होगा या गर्म पड़ गया तो नहीं होगा, इस तरीके के प्रॉब्लम इसमें देखने को नहीं मिलते हैं। It minimise transportation losses and delay. इसमें क्या होता है, ऐसा नहीं कि कहीं आप दूर कुछ माल भेज रहे हैं तो यहाँ से अगर 5 लीटर भेजे तो यहाँ पे 5 लीटर नहीं पहुंचेगा, 4 लीटर ही पहुंचेगा, ऐसा चीज़ नहीं होता। इसमें क्या यानी कि बीच में कोई माल बर्बाद नहीं होता, जो भेज रहे हैं एकदम वहाँ फाइनल डेस्टिनेशन तक उतना पहुंच जाता है और डिले भी नहीं होता, यानी कि ट्रैफिक ज़्यादा है इस तरीके का कोई चीज़ नहीं है। यहाँ से आपने भेजा, स्विच को टिपा और वो अपने आप चला जाएगा, ठीक है। It involves very low consumption of energy. इसको भेजने के लिए भी बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ पंपिंग यहाँ से एनर्जी लगाना पड़ता है, मोटर जो इसको पंप करता है और ये अपने आप वहाँ तक पहुँच जाता है। इट इज ए क्विक होता है, चीप होता है, इफिशियंट होता है एंड इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होता है, इससे कोई पोल्यूशन नहीं होता है। ये सबसे अच्छा कह सकते हैं एक environmental friendly mode of transportation है। तो 6 पॉइंट मैंने आपको लिखा दिया, हर एक पॉइंट आपको इतना ईजी से लिखाया हूं कि आप इसको अच्छे तरीके से लिख सकते हैं और हर पॉइंट को आप थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं जिससे कि आपको मार्क्स मिलने के चांसेस और बढ़ जाए। ये डिपेंड करेगा कि आपके कितने समय आपके पेपर में बचे आपके हाथ में है लिखते समय। ज़्यादा टाइम है ज़्यादा एक्सप्लेन करिए, कम टाइम है इतना लिख दीजिए, आपको फुल मार्क्स मिलेगा, ठीक है ना। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम क्या है।
Suggest measure to overcome the urban transportation problem. शहर में आप देखते होंगे दिल्ली मुंबई में बहुत भीड़ भाड़ लग जाता है, एकदम जाम उम, एक घंटा दो घंटा पाँच घंटा तक आपको ट्रैफिक में अटक जाना पड़ता है। तो इस चीज़ का प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए क्या सबसे अच्छा सजेशन किया जा सकता है, ये बुक के आपके जो फंडामेंटल बुक है उसमें ट्रांसपोर्ट वाले चैप्टर में छोटा सा लिखा हुआ है, बट बहुत इंपॉर्टेंट है और बोर्ड में इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। क्या है? High parking fee. Parking fee को आप बढ़ा दीजिए। अगर पार्किंग फी को बढ़ जाएगा तो जो लोग अपना प्राइवेट गाड़ी लेकर मूव करते हैं कहीं भी जाने के लिए, वो तब नहीं करेंगे, क्योंकि उनको 200-500 रुपया अगर देना पड़ रहा है पार्किंग फी तो वो इस चीज़ से अवॉइड करेंगे, करना नहीं चाहेंगे। मास रैपिड ट्रांजिट, यानी कि जो ट्रांजिशन जोन होता है जहाँ पे रोड सब मिलते हैं या अलग अलग जगह के लिए सप्लाई किए जाते हैं रास्ता, वो सबको ट्रांस अच्छा करना होगा। ये सारे ट्रांजिट जो नॉर्थ साउथ या ईस्ट वेस्ट को जोड़ रहे हैं इनको अच्छा करना होगा। Improve public bus service, bus service को अच्छा करना होगा जो टाइम टू टाइम आपको लो कॉस्ट में पहुंचा दिया जाए। तो लोगों का आएगा कि चलो बहुत ज़्यादा पार्किंग फी लग रहा है, पेट्रोल का दाम भी बढ़ गया है, तो चलिए हम क्यों ना पब्लिक बस को उपयोग कर ले जो हमको राइट टाइम में पहुंचा दे रहा है, अच्छा अच्छा बस ऐसा रहा, ठीक है। और ऐसा एकदम जो रहता है एकदम ढक ढक बस, एकदम ऐसा वाला बस रहेगा तो लोग उसमें जाना नहीं चाहते क्योंकि बहुत साउंड होता है, बहुत अंदर बदबू टाइप की होती है। तो थोड़ा बस का क्वालिटी को भी सरकार को अच्छा करना चाहिए। और लोगों की भी गलती है, लोग बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ को ख़राब करते हैं। इंडिया का ये बहुत ही ख़राब चीज़ है। देखा होगा तेजस एक्सप्रेस चलाया, ट्रेन में हेडफोन था तो सबने चुरा लिया, लाइट तोड़ देते हैं। तो इस तरीके का बहुत गंदा काम आदमी को करने की आदत है। इस चीज़ को हमको छोड़ना पड़ेगा, एक अच्छा नागरिक बनना पड़ेगा तो ही जाके देश का भला हो सकता है। साथ साथ एक्सप्रेस वे बनाना पड़ेगा जो एकदम, जिसमें एक्सप्रेस वे में क्या होता है, गाड़ी जो होता है हंड्रेड के नीचे चलती नहीं है, बहुत स्पीड आपको यानी कि आपका सोर्स से लेकर आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचाने का काम बहुत फास्ट में ये कर सकता है एक्सप्रेस वे सब। ये सब सिक्स लाइन, एट लाइन, कभी कभी टेन ट्वेल्व लाइन भी ये सब होता है। प्रमोशन मेट्रो ट्रांजिट, जो क्या होगा, आपको क्या यहाँ पे करना होगा, मेट्रो ट्रांजिट ये सरकार करेंगे, हमको नहीं करना है। प्रमोशन इसको करना होगा या प्रमोटिंग करना होगा इसको, ठीक है, जिसमें जो अलग अलग मेट्रो ट्रेन के थ्रू अलग अलग नॉर्ट्स को जोड़े जाते हैं, इसको भी हमको बढ़ावा देना होगा, तो ही जाके ये अर्बन जो ट्रैफिक का प्रॉब्लम है, ट्रांसपोर्ट का प्रॉब्लम है, ये सॉल्व हो सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं, एल्यूसिडेट द स्टेटमेंट. अब ये सब वर्ड को देख के आप एल्यूसिडेट, डिस्क्राइब, एलाबोरेट, ये सबको देख के कंफ्यूज मत होइएगा, सबका मतलब एक ही होता है। इसको थोड़ा सा संक्षेप में बताइए, क्या लाइन लिखा रहेगा सही, ऐसा क्वेश्चन आपको पक्का मिलेगा, इस बात की भी गारंटी मैं लेता हूं। In a well manage transport system, एक अच्छा जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है जिसमें अलग अलग वेरियस मोड जो होते हैं वो कंप्लीमेंट्री होते हैं ईच अदर। कंप्लीमेंट्री मतलब उसके पूरक। अब पूरक का मतलब भी आपको समझ में नहीं आएगा, कंप्लीमेंट्री का मतलब भी नहीं। चलिए मैं समझाता हूँ। अगर आपको चाय पीने का दिल है तो आप चाय पीजिए, और अगर आपके घर में चाय पत्ती नहीं है, दूध नहीं है, तो आप उसकी जगह कॉफ़ी भी पी सकते हैं, ब्लैक कॉफ़ी भी पी सकते हैं। तो कंप्लीमेंट्री यानी कि उसका ये नहीं तो ये, ठीक है, ये नहीं तो इसका भी यूज करके किया जा सकता है, और एक दूसरे का मतलब बहुत हेल्प भी करते हैं। तो इस तरीके से जो अलग अलग ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, यानी कि roadway, railway, airbase and pipeline, किस तरीके से एक दूसरे का कंप्लीमेंट्री है। क्या करते हैं देखो, रोड ट्रांसपोर्ट होता है जो चीपर है and faster over short distance के लिए बहुत ही अच्छा है, and for door to door service के लिए ये तो एकदम एकदम कह सकते हैं एक्सीलेंट, कि आपको दरवाजा से आपका माल लेगा और आपको किसी और दरवाजा तक पहुंचा देगा जहां आपको इसको भेजना है। तो रोड का ये हो गया। Railway are most suited for the large volume, ये रोड का हमने बात कर लिया, लेकिन रेलवे अगर आपको थोड़ा लार्ज वॉल्यूम लेके जाना है जो आपको बस में आप नहीं ले जा सकते हैं, या बल्कि मटेरियल है जैसे आयरन स्टील ये सब, तो इसको लॉन्ग डिस्टेंस के लिए रेलवे सबसे अच्छा है, जो कम खर्चा में आपको दूर तक पहुंचा देने का काम करेगा। उसके बाद हम थर्ड नंबर पॉइंट देख लेते हैं क्या है। High value light and perishable goods are best move by the airway. ऐसे सामान जो बहुत वैल्यू महंगे वाले हैं, हल्के वेट है और परसिएबल जो टूट सकते हैं, इस तरीके की चीज़ों को हमको एयर ड्रॉप करना पड़ता है एक जगह से दूसरे जगह। कारण ये है कि अगर इसको ट्रेन से लेके जाएंगे तो ये टूट सकता है, खराब हो सकता है, बहुत समय लग सकता है, महंगा वाला चीज़ है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ कि किसी को रोज़ देना है, ठीक है, रोज़ देना मतलब है कि यानी कि सोचिए 14 फरवरी को रोज़ का बहुत डिमांड होता है, जो हमको दिल्ली से कोलकाता इस चीज़ को लाना है, लेकिन अगर ट्रेन से लाएंगे तो अगर हम वहाँ पर 13 तारीख को अगर निकालते हैं तो इसको पहुँचने में 17 तारीख लग जाएगा, ठीक है, या 14 या 15, 15 या 16 लग जाएगा मान लीजिए। तो इसमें क्या होगा, ये फूल कोई काम का रहेगा नहीं, क्योंकि 14 तारीख को लड़कों को ये देना पड़ता है, और मतलब ये क्या कहें उनके ऊपर एक बर्डन का काम है, बहुत महंगा भी उस दिन कीमती मिलता है ये फूल, और नहीं दोगे तो आई हेट यू, इस तरीके के डायलॉग लड़की लोग मारेंगे, ठीक है ना। तो सोच लीजिए ये करना पड़ेगा, तो इसके लिए एयर ड्रॉप करते हैं, यानी कि 14 तारीख को रात को इस फूल को तोड़ा जाएगा, 13 तारीख को सॉरी, और 14 तारीख को मॉर्निंग में ये क्या होगा, कोलकाता तक पहुंच जाएगा दिल्ली से। जैसे कि सुबह सुबह सब एकदम ताजे ताजे फूल, एक अगर सूखा वाला फूल दे दिया जिसका एक इधर से उधर पंख है, तो लड़की बोलेगी कैसा फूल दिया है तुम, ठीक है ना। तो इस तरीके की चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है लड़कों को, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उनके ऊपर प्रेशर रहता है, क्या बीतती है एक लड़के पे, या लड़का से अच्छा कोई नहीं जान सकता, ठीक है ना। तो ये सारे चीज़ हो गए हैं जिसको हम क्या कर सकते हैं, एयरवे के थ्रू हम जान सकते हैं। तो हमने रोडवे देख लिया, दूसरा में हमने क्या देख लिया, यहाँ पे रेलवे को भी देख लिया, तीसरा एयरवे देख लिया। अब ओशनिक ट्रांसपोर्ट देखते हैं कब काम आता है। Cheap means of haulage of the bulky material, बहुत भारी भारी चीज जो ट्रेन से भी नहीं जा सकता, आपको यहाँ से लंदन एक भेजना है बहुत सा मेटल, क्या भेज पाइएगा आप ट्रेन से? नहीं, ओवर ना ही प्लेन से भेज पाइएगा, इतना महंगा कॉस्टिंग हो जाएगा तो ये पॉसिबल ही नहीं होगा। तो उस समय क्या करना पड़ता है, कॉन्टिनेंट टू अदर कॉन्टिनेंट या लॉन्ग डिस्टेंस के लिए हमको ओशनिक ट्रांसपोर्ट का यूज करना पड़ता है, जो बहुत ही किफायती और बहुत ही अच्छा है, ठीक है ना। Pipelines are used extensively to transport liquid and gaseous को भेजने के लिए पाइपलाइन का यूज करते हैं, जिसमें अनइंटरप्टेड फ्लो होता रहता है, ठीक है। जैसे हम लोग तापी कर रहे हैं, T A P I Tapi project, जिसके थ्रू हम तेल मंगा रहे हैं, ठीक है। तजाकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया में ये तेल का पाइपलाइन आता है, ठीक है। तो ये हो गया तापी वाला एक एग्जाम्पल भी आप याद रख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा कि किस तरीके से एक दूसरे का सब कंप्लीमेंट्री हमने देख लिया हर चीज को, अलग अलग ट्रांसपोर्ट को। आशा करता हूँ अच्छे से समझोगे। क्वेश्चन नंबर 4 को हम देखते हैं। अगर किसी को इनका पीडीएफ चाहिए तो Telegram Channel से भी वो ले सकते हैं, मैं वहां पे अपलोड कर देता हूं, ठीक है। Telegram Channel का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या अबाउट सेक्शन में, या डायरेक्ट आप टेलीग्राम में जाके aapki manzil लिखिए, वहां आपको मेरा फोटो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप मुझे पहचानती हैं तो वहां पर भी ज्वाइन कर सकते हैं आप। Which is the busiest sea route in the world, आपको बताना है कि बिजिएस्ट, बिजिएस्ट यानी कि सबसे ज्यादा वहां पे बिजिएस्ट का मतलब पता ही होगा, इसको क्या समझाना, ठीक है। Describe for its four characteristic को आपको डिस्क्राइब करना है। तो the busiest sea route in the world is the northern Atlantic sea route. अब नॉर्दर्न अटलांटिक कहाँ है ये बच्चे के मन में चल रहा होगा। तो ये हो गया हमारा नॉर्थ अमेरिका, ये हो गया हमारा साउथ अमेरिका, यहाँ मेक्सिको सिटी हो गया, ये हमारा हो गया लंदन, ये हो गया यूरोप और ये हो गया अफ्रीका। यहाँ से गया है tropic of tropic of sorry equator गया है, जीरो डिग्री इक्वेटर गया हुआ है, ठीक है। तो ऊपर वाला जो है ये नॉर्थ अटलांटिक है और ये नीचे वाला जो है साउथ अटलांटिक वाला इलाका आता है। ये ओशन को हम क्या बोलते हैं, अटलांटिक सी। यहीं पे टाइटेनिक क्या हुआ था, एक्सीडेंट हुआ था। कारण इसका मैं आपको बताता हूँ कि क्यों हुआ था, क्योंकि जब यहाँ पे ना इधर से गर्म करंट चलता है, ओशन करंट, यानी कि पानी का जो धार होता है इक्वेटर से ऊपर की तरफ जाता है तो गर्म रहता है, क्योंकि इक्वेटर में बहुत ज्यादा गर्म है, और ऊपर से जो नीचे आता है वो ठंडा रहता है। तो जहां पर भी गर्म और ठंडा पानी मिलता है वहां पे बहुत ज्यादा क्या होता है, धुंध छा जाता है। नॉर्मल सी बात है, आप जिस दिन बाथरूम में नहाते होंगे ठंडे के दिन में, तो आप गर्म पानी में जब ठंडा पानी मिलाते होंगे तो वहां क्या देखते होंगे, बहुत धुआं धुआं हो जाता है पूरा बाथरूम, ठीक है। तो उसी कारण से यहाँ पे बहुत ज्यादा क्या रहता है, धुआं धुआं रहता है। तो इसी कारण से वो सी जो जा रहा है, मतलब टाइटैनिक जहाज जो जा रहा था, वो भी अपने सामने की क्या हुआ, जो बर्फ था उसको देख नहीं पाया और ये टकरा गया, ठीक है। उनको कहा गया था कि सामने का रूट खराब है, ना जाए, फिर भी अपनाया था कैप्टन ने। तो कैप्टन की गलती थी इसमें बहुत सारी, जैसे कि ये टाइटैनिक जहाज डूबा, तो इसी वजह से इस जगह में क्या होता है, बहुत ज़्यादा धुंध धुंध रहता है। और, और भी यहाँ पे एक अच्छा चीज़ होता है कि यहाँ पे बहुत मछली मिलते हैं। क्यों? क्योंकि जहाँ गर्म पानी और ठंडा पानी का मिक्सचर होता है, मछली के लिए फेवरेबल कंडीशन रहता है। तो यहाँ वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा फिशिंग यहाँ पे होते हैं। दो चीज़ मैंने आपको बता दिया। नॉर्थ अटलांटिक सी रूट जो है बिजिएस्ट है, इसको आपको याद रखना है, क्या है, बिजिएस्ट है। इसमें कैरेक्टरिस्टिक क्या है, लिंक क्या करता है ईस्टर्न यूएसए को, ये यूएसए की इस पार्ट को यूरोप या लंदन की इस पार्ट से जोड़ता है। समझ में आया ना आपको, इस पार्ट से इस पार्ट को जोड़ने का काम करता है। पूरा कचरा हो गया ड्राइंग, लेकिन समझ जा रहे होंगे आप लोग। कर रहे हैं two industrial developed region in the world, दोनों तरफ ही बहुत इंडस्ट्री है और इंडस्ट्री जहां होंगे इधर से माल उधर जाएगा, उधर से माल इधर आएगा। तो यहाँ पे ये रूट जो है बहुत ही अच्छा है, ठीक है। The foreign trade over this route is greater than that of the rest of the world. यहाँ पे फॉरेन ट्रेड बहुत होता है, यानी कि एक माल दूसरे देश में भेजा जाता है और दूसरे माल वहां से यहाँ मंगवाया जाता है। तो दूसरे कंट्री के साथ जो ट्रेड होता है उसको फॉरेन ट्रेड बोलते हैं, ठीक है। डोमेस्टिक ट्रेड यानी कि देश के अंदर, और फॉरेन यानी कि दूसरे देशों के साथ। One fourth of the world foreign trade जो होता है, जितना ट्रेड है वन फोर्थ यानी कि इतना का ट्रेड होता है, तो इसका एक टुकड़ा सिर्फ इसी रूट में होता है, बाकी इतना बड़ा सी होने के बाद उसमें इतना कम होता है, ठीक है। ये हो गया। उसका देख लेते हैं, both the coastal have the high advance port and harbour facility. दोनों ही तरफ यानी कि नॉर्थ अमेरिका और यहाँ पे यूरोप, दोनों में ही एडवांस पोर्ट है, बहुत ही अच्छा। और हार्बर यानी कि जहां नौका सब आके रेस्ट करता है उसको हार्बर, रेस्ट रूम उन लोगों का क्या कह सकते हैं, हार्बर कहते हैं, जहां पे आके नौका सब रेस्ट करता है, अपना माल उल को उठाता है, नौका का प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, यानी कि कुछ टूट फाट गया तो उनको ठीक करने का काम करता है ये हार्बर्स में, तो वो हो गया, ठीक है। It is also called the big trunk route, इसको क्या कहते हैं, बिग ट्रंक रूट, याद रखिएगा, टू मार्क्स का हो गया कि बिग ट्रंक रूट क्या है। तो नॉर्थ अटलांटिक जो सी है उसमें big trunk big trunk route कहते हैं, जो यूएसए को लंदन या यूरोप से जोड़ने का काम करता है। ये सबसे बिजीएस्ट है। इतना सारा पॉइंट लिख दीजिएगा कि टीचर ऐसे इंप्रेस हो जाएगा, वाह क्या लिखा है। ये क्या करता है, लंदन को न्यूयॉर्क से, यहाँ पे हो गया इंग्लैंड का लंदन कैपिटल और यहाँ पे हो गया न्यूयॉर्क, इन दोनों को जोड़ने का काम करता है ये रूट। कौन सा route? North Atlantic sea route, याद रखिएगा, बिग ट्रंक रूट, याद रखिएगा सारी चीजों को। आशा करता हूँ कि बड़ा मजा आ रहा होगा आपको पढ़ने में। अगर मजा आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर कर दीजिए ना बाबू। नंबर फाइव है, नेम द वाइटल. आपको मैनमेड ऐसा एक शिपिंग कैनल का नाम बताना है जिसको हमने बनाया है। Constructed across the Atlantic Ocean में है, जो पैसिफिक ओशन को ज्वाइन करने का काम करता है। उसके कैरेक्टरिस्टिक को लिखना है। अब अटलांटिक ओशन के बारे में मैंने आपको अभी समझाया, ये नॉर्थ अमेरिका हो गया, ये साउथ अमेरिका हो गया, इसके इधर वाले पार्ट को अटलांटिक बोलते हैं और इधर वाले को पैसिफिक। तो यहाँ पे जो हमने एक मैनमेड कनाल बनाया है जिसके थ्रू शिपिंग जा सकते हैं, इसका नाम ही है पनामा कनाल। किसका क्या नाम है? पनामा कनाल, जो क्या करता है, अटलांटिक ओशन को अटलांटिक को पैसिफिक के साथ जोड़ने का काम करता है। Constructed across the Panama isthmus. Isthmus का मतलब होता है एक ऐसा पतला सा लैंड मास जो बड़े दो लैंड मास को ज्वाइन करता हो, ठीक है। ये हो गया, इसको इस्थमस बोलते हैं। एक छोटा सा एक नैरो स्ट्रेचेस बोल सकते हैं जो बड़े दो लैंड मास को ज्वाइन करते हैं। तो ये पनामा इस्थमस था जिसको काट के हमने क्या बनाया, पनामा कनाल बनाया, between Panama City and Colon. यहाँ पे क्या है, पनामा सिटी है और यहाँ पे कोलोन है, ठीक है। तो पनामा सिटी और कोलोन इसको ज्वाइन कर रहा है ये कनाल जो है, ऐसा करके, समझे, दो बड़े शहरों को जोड़ दिया एक बार में कनाल के थ्रू। ये 72 किलोमीटर लॉन्ग है and involves very deep cutting of 12 kilometre का डीप कटिंग और 72 किलोमीटर ये लॉन्ग है। इसको ये सब पॉइंट को अच्छे से याद रख लीजिए। It has a six lock system. Six lock system यानी कि ऐसा करके है। अब ये क्या सोच रहे होंगे अब क्या है, तो पहले यहां तक आता है शिप, उसके बाद इसमें पानी भर दिया जाता है, लॉक अपने आप शिप ऊपर चला जाता है, फिर यहाँ पे आ जाता है, फिर पानी भर दिया जाता है, फिर ऊपर चला जाता है, फिर ऐसे करके ऐसे करके सिक्स लॉक को पार करता है, फिर जाके पनामा इधर से आता है। तो एक ऐसा होगा, समझे। पहले शिप यहाँ आया, पानी भर दिया गया यहाँ पे लॉक सिस्टम, ये अपने आप शिप ऊपर चला गया, फिर यहाँ आया, ऐसे ऐसे करके इसको पार किया जाता है। सिक्स लॉक सिस्टम है जो इसमें काम करते हैं। It shortens the distance between the New York and the San Francisco, जिसमें टेन थाउजेंड यानी कि थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर का सी रूट कम गया। थर्टीन थाउजेंड है, one ten hundred thousand ten thousand, हाँ थर्टीन थाउजेंड, यानी कि मैंने कहा ये हमारा नॉर्थ अमेरिका हो गया, यहाँ पे न्यूयॉर्क था, यहाँ पे सैन फ्रांसिस्को था। तो ये जो नीचे से साउथ अमेरिका के नीचे से होते हुए ऐसे जाना पड़ता था, जिसमें ये तेरह सौ किलोमीटर कम गया, अब यहाँ से ऐसे चला जाता है। बस समझे आप? हाँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते क्या है। Five feature of trans continent Canadian railway के बारे में लिखना है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका में ही ऊपर में जो है कनाडा है, यहाँ पे ट्रांस कैनेडियन रेलवे के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये कितना है, seven thousand fifty kilometre long रेल रूट है, जो क्या करता है, यहाँ पे हैलीफैक्स से लेकर वैंकूवर तक ज्वाइन करने का काम करता है। कनाडा के एकदम ईस्टर्न से वेस्टर्न को ज्वाइन करने का काम कर देता है ये रेलवे, जिसका नाम है ट्रांस कैनेडियन रेलवे। अच्छा से याद रखिएगा, trans Canadian, trans Siberian rail में से कोई एक आ सकता है। ट्रांस कैनेडियन मैंने आपको समझा दिया, हैलीफैक्स से लेकर वैंकूवर तक जाता है, मैप में आप देख सकते हैं, जो 7050 किलोमीटर लॉन्ग रेल रूट है कनाडा का और सबसे बड़ा ये है, ठीक है। क्रॉसिंग जिसमें कुछ शहरों के नाम लिख देने हैं, कुछ स्टेशन, मॉन्टेरियल, ओहोवा, ठीक है, विनीपिग, ये सब कुछ शहरों को जोड़ते हैं, जिसमें से तीन इंपॉर्टेंट थे, मैंने आपको करा दिया, लिखा दिया, याद ही कर लीजिए, थोड़ा टफ नाम है, ठीक है। कंस्ट्रक्टेड 1886 में इसको कंस्ट्रक्ट किया गया था। It connected the Quebec Montreal industrial regions with the wheat belt of the prairies regions and the coniferous forest region in the north. तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, यहाँ पे ही क्या है, प्रेयरीज है, जहाँ पे बहुत सारे ग्रेन व्रेन मिलते हैं। तो इस तरह का ग्रेन को इधर पहुंचाने के लिए, साथ ही साथ बहुत सारे वुड, टिम्बर, इन सारी चीज़ों को पहुंचाने के लिए ये रेल रूट ज़्यादा काम करता है। कनाडा में रेल रूट का उपयोग जैसे इंडिया में लोग पैसेंजर्स के लिए ज़्यादा करते हैं, वहाँ पे लोग जो है वो फ्रेट्स के लिए, माल के लिए ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि वहाँ पे लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, तो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए वो प्लेन रूट को ही अपना लेते हैं, या उनके पास इतना अच्छा आ, गाड़ी है, रोड फैसिलिटी इतना अच्छा है, स्मूथ है कि वो ट्रेन से पहले गाड़ी से या प्लेन से पहुंच जाते हैं। इस वजह से वो लोग उतना ज़्यादा अवॉइड करते हैं ट्रेन की तरफ, ठीक है ना। डेवलपिंग होने का, डेवलप्ड होने का यही तो थोड़ा फायदा है ना। Wheat and meat are the important export on this route. सबसे ज़्यादा इसमें वीट और मीट, एकदम एकदम याद रह जाएगा, वीट एंड मीट, ये दोनों चीज़ सबसे ज़्यादा इसमें एक्सपोर्ट किया जाता है, इधर से उधर, उधर से इधर, ठीक है। तो हैलीफैक्स से वैंकूवर मीट जाता है और इधर से क्या बोला मैंने, वीट आता है। तो ऐसे करके उल्टा पुल्टा एक तरफ होते रहता है, ठीक है। इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा अच्छे पॉइंट को। क्वेश्चन नंबर हम सेवन को देखते हैं क्या है, write any five feature of the trans Siberian railway. अब ट्रांस साइबेरियन मैंने कहा कि इंपॉर्टेंट है, या कैनेडियन मिल जाएगा या आपको ये मिल जाएंगे साइबेरियन, तो इसको अच्छे से याद रख लीजिए। ये लॉन्गेस्ट रेल लाइन है विथ सबसे दुनिया का लॉन्गेस्ट है, 9332 किलोमीटर इसका लेंथ है। पहले वाला लेंथ याद रख लीजिए। कहाँ है ये ट्रांस साइबेरियन, आप सोच रहे होंगे, तो ये हमारा रशिया हो गया, इंडिया के ऊपर चाइना, मंगोलिया, रशिया, जिसमें ये ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग ऐसे करके चलता है, ऐसे करके चलता है, ठीक है। बाहर चला गया, ये अंदर ही है, थोड़ा सा ड्राइंग बाहर चला गया, समुद्र में चला गया, ठीक है, ऐसा नहीं है। तो ये कहाँ चलता है, एस टी पीटर्स, रशिया के एस टी पीटर्सबर्ग से लेकर व्लादिवोस्तोक, ये एकदम नीचे है। तो एस टी पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक तक ये चलता है। इन दोनों को अच्छे से याद रख लेना है नाम, एस टी पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक। और ये सबसे पीटर्सबर्ग जो है सबसे बड़ा शहर भी है रशिया का, ठीक है ना। क्रॉसेस ओब को क्रॉस करता है, येनिस को करता है एंड यूराल माउंटेन को पार करते हुए, यहाँ पे यूराल है, ठीक है, येनिस रिवर भी यहीं पे बहता है, ओब, ये सारे जगहों को पार करते हुए चलता है। Constructed for the economical development of the Siberia, ये बर्फ से ढका हुआ इलाका रहता है साइबेरियन, तो यहाँ पे ये क्रॉस करते हुए एकदम जाता है। यहाँ का लाइफलाइन कह सकते हैं आप ट्रांस साइबेरियन रेलवे को रशिया का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना जरूरी है।
सिर्फ ट्वेल्थ के लिए नहीं, आपके लाइफ टाइम ये काम आएंगे, ये सारी चीज़ों को याद रखिए। एक शहर जो है, जो क्या है, ये क्या है, इज एन एग्रो सेंटर, यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट ज़्यादा होता है। एंड इरकुत्स्क जो है ये क्या है, फर सेंटर है, यहाँ पे फर वाले चीज़ ज़्यादा मिलते हैं क्योंकि ठंडा इलाका है तो फर का भी जरूरत पड़ेगा, अदरवाइज आपको ठंडा मार देगा, है ना। It help to connect Asian region to the European market. क्या करता है ये जो पीटरबर्ग से निकल के, व्लादिवोस्टॉक से निकल के पीटर्सबर्ग तक जो जाता है, तो इससे क्या होता है, यूरोप का मार्केट को बहुत ज़्यादा एशिया कनेक्ट करता है। यहाँ से कोई माल भेजना है यूरोप में तो डायरेक्ट इस रूट के थ्रू भेज दीजिए, ये अपने आप पहुंच जाएगा यूरोप मार्केट में। तो ये भी एक अच्छा रूट प्रोवाइड करने का काम करता है। ये जो ट्रांसपोर्ट वाला चैप्टर है जिसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, यानी कि पाइपलाइन से trans continental, trans Siberian, North Atlantic sea route, इन सारे को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने आपको अच्छे से करा दिया, ठीक है ना। उसके बाद जाके ये पार्किंग वाला अगर पसंद आया हो तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करना ना भूले भूले, ठीक है। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपको देता रहूँगा और एग्जाम से पहले जितने भी हमारे ऑनलाइन सेशंस है वो होते रहेंगे आपके मदद के लिए। मैप बेस्ड क्वेश्चन को आप जरूर देखिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और 5 मार्क्स उसमें भी आपका कंफर्म हो जाएगा। सारी चीज़ को मैंने ऑनलाइन करवा के आपको वीडियो पहले ही प्रोवाइड कर दिया है। मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते जरूर रहें। aapki manzil आपको जरूर मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।